आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
नमस्कार, चार बजे के खास खास समाचारों के साथ मैं माधुरी। फेसबुक को कंट्रोल किए जाने के अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के आर्टिकल पर बवाल जारी है। Internet Freedom Foundation ने सदस्य की स्थायी समिति को चिट्ठी लिखकर मामले की जांच कराने की अपील की है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने Facebook hate speech rules calls with Indian politics शीर्षक से आर्टिकल पब्लिश किया है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि फेसबुक भारत में सत्तारूढ़ बीजेपी नेताओं के भड़काऊ भाषा के मामले में नियम कायदों में ढील बरतता है। Bihar में कोरोना मरीजों का कुल आंकड़ा एक लाख को पार कर गया है। कोरोना के बढ़ते केस को देखते हुए लॉकडाउन की मियाद बढ़ा दी गई है। राज्य सरकार की ओर से जारी आदेश के मुताबिक अब प्रदेश में छह सितंबर तक लॉकडाउन रहेगा। इससे पहले सोलह अगस्त तक लॉकडाउन की मियाद बढ़ाई गई थी। Bihar में कोरोना के एक लाख से अधिक मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें चार सौ इकसठ लोगों की मौत हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने एन ई ई टी और जे ई ई परीक्षा के आयोजन के खिलाफ दायर याचिका को खारिज कर दिया है। इसके साथ ही परीक्षा आयोजन को हरी झंडी दे दी गई है। याचिका में कोविड उन्नीस संक्रमण के बढ़ते मामलों के चलते सितंबर में प्रस्तावित जे ई ई मेंस और नीट यू जी परीक्षाओं को टालने की मांग की गई थी। मामले की सुनवाई जस्टिस अरुण मिश्रा की अगुवाई वाली सुप्रीम कोर्ट की बेंच कर रही थी। जे ई ई परीक्षा एक सितंबर से छह सितंबर तक आयोजित की जानी है। वहीं नीट परीक्षा तेरह सितंबर को आयोजित करने की योजना है। कोर्ट की अवमानना के मामले में दोषी करार दिए गए वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण के मामले में रिव्यू याचिका दायर की जाएगी। वरिष्ठ वकील राजीव धवन ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि इस मामले में हम रिव्यू पिटीशन दायर करेंगे। गौरतलब है कि ट्वीट्स के मामले में प्रशांत भूषण दोषी करार दिए गए हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट में भी प्रशांत भूषण के खिलाफ दो हज़ार नौ में एक इंटरव्यू के दौरान दिए गए बयान पर अवमानना की सुनवाई चल रही है। इस सुनवाई के दौरान ही रिव्यू पिटीशन दायर किया जाएगा। भारतीय रेलवे की ओर से एक सौ नौ मार्गों पर एक सौ पचास प्राइवेट ट्रेनें चलाने की जिम्मेदारी जिन निजी संचालकों को दी जाएगी, उन्हें स्टेशनों से सेलेक्ट करने की छूट भी होगी जहां वे अपनी ट्रेनों का ठहराव चाहते हैं। रेलवे की ओर से जारी दस्तावेजों में इसकी जानकारी दी गई है। हालांकि प्राइवेट ट्रेन संचालकों को पहले ही उन स्टेशनों की लिस्ट रेलवे को मुहैया करानी होगी जहां वे ट्रेनों के आरंभ और गंतव्य के अलावा ठहराव चाहते हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह कल S Y L Sutlej Yamuna link मुद्दे पर बैठक करेंगे। दोनों राज्यों में मुख्यमंत्रियों के साथ केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक में मौजूद रहेंगे। पिछले दिनों इस मसले पर सुप्रीम कोर्ट ने हरियाणा और पंजाब के मुख्यमंत्रियों को बातचीत करने को कहा था। साथ ही केंद्र सरकार को मध्यस्थता करने के लिए भी कहा गया था।
कोरोना संकट दुनिया की सभी प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं पर भारी पड़ रहा है। अप्रैल से जून की तिमाही में जापान की अर्थव्यवस्था में करीब अट्ठाईस फीसदी और इजराइल की अर्थव्यवस्था में करीब उनतीस फीसदी की रिकॉर्ड गिरावट आई है। जापान सरकार की ओर से सोमवार को जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना वायरस महामारी की वजह से उपभोग तथा व्यापार बुरी तरह से प्रभावित हुआ है, जिससे अर्थव्यवस्था में जोरदार गिरावट दर्ज हुई है। चीन ने कैंसिनो कंपनी की कोरोना वायरस वैक्सीन के पेटेंट को मंजूरी दे दी है। कैंसिनो बायोलॉजिक्स कोरोना वायरस के वैक्सीन का पेटेंट हासिल करने वाली पहली चीनी कंपनी बन गई है। रॉयटर्स ने स्थानीय मीडिया के हवाले से बताया कि कैंसिनो ने A D five N C O V नाम से वैक्सीन तैयार की है। न्यूजीलैंड में कोरोना वायरस का असर दोबारा देखने को मिल रहा है। इसे देखते हुए आम चुनाव को चार हफ्ते के लिए टाल दिया गया है। इसका ऐलान न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जसिंडा आर्डेन ने किया। एक न्यूज कॉन्फ्रेंस में आर्डेन ने कहा, सत्रह अक्टूबर तक पार्टियों को अपनी तैयारी करने का अच्छा वक्त मिल जाएगा। न्यूजीलैंड में उन्नीस सितंबर को आम चुनाव की तारीख तय थी। देश में कोरोना वायरस के दोबारा संक्रमण के बाद चुनाव की तारीख टालने का निर्णय लिया गया है। ये थे अब तक के खास खास समाचार। इजाजत दीजिए, नमस्कार।
खबरों की हलचल और देश विदेश का मिजाज आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.